Welcome student, आज का हमारा टॉपिक है nature of the roots of a quadratic equation. जैसे आपको मालूम है कि हर Quadratic equation के दो roots होते हैं। अब जैसे x वाली कोई Quadratic equation है तो उसको जब हम सॉल्व करते हैं तो x के हमें दो वैल्यूज मिलते हैं, तो वो जो दो वैल्यूज हमें मिलते हैं उसको हम roots कहते हैं। अब यहाँ पर हमारा टॉपिक है nature of the roots. अब वो रूट का नेचर कैसा होगा। नेचर मतलब in the sense of mathematics के वो जो roots हैं वो रियल नंबर्स रहेंगे एंड डिस्टिंक्ट रहेंगे। डिस्टिंक्ट मतलब अनइक्वल रहेंगे, वो इक्वल नहीं आएंगे, ठीक है। और दूसरा nature of the roots है वो या तो रियल नंबर्स रहेंगे एंड वो इक्वल रहेंगे। ओके, थर्ड जो रूट का नेचर है वो है not real. अब आपको हम बताएंगे कि कोई नंबर रियल नंबर कब नहीं होता, कि अगर कोई नंबर रूट के अंदर है, for example under root minus two, तो यहाँ पर देखिए टू रूट के अंदर है और उसको माइनस साइन लगी हुई है, तो ऐसा नंबर ये रियल नंबर नहीं है, this number is not real. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। nature of the root समझने के लिए ये आपको मालूम होना जरूरी है। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि अगर कोई quadratic equation a x square plus b x plus c is equal to zero है, हम फार्मूला मेथड यूज करते हैं, वो फार्मूला है x is equal to minus b plus और minus under root b square minus four a c upon two a. तो ये माइनस बी प्लस और minus under root b square minus four a c upon two a, ये roots of the quadratic equation कहलाते हैं। अगर हम इनको अलग करते हैं तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, x is equal to minus b plus under root b square minus four a c upon two a, यानी कि ये प्लस के साथ, और उसके बाद x is equal to minus b minus under root b square minus four a c upon two a, यानी कि माइनस के साथ। तो ये दो roots अलग अलग हमने यहाँ पर कर दिए हैं। nature of the roots मालूम करने के लिए हम b square minus four a c का यूज करते हैं, यानी कि b square minus four a c के वैल्यू हम मालूम करते हैं। और इससे पहले के वीडियो में हमने आपको बताया था कि b square minus four a c ये discriminant कहलाता है और जिसको ग्रीक लेटर डेल्टा से डिनोट किया जाता है। तो अगर b square minus four a c का वैल्यू अगर हम मालूम करते हैं तो उस वैल्यू के बिना पर हम बोल सकते हैं कि वो जो roots रहेंगे वो रियल नंबर्स एंड डिस्टिंक्ट रहेंगे, अनइक्वल रहेंगे, कि वो roots real numbers and equal रहेंगे, क्या वो roots not real रहेंगे। चलिए अब हम आपको तीन कंडीशन बताते हैं। इन तीनों कंडीशन को आप समझिए और इसके बाद हम डिसाइड कर सकते हैं कि nature of the roots क्या हैं। Condition number one, if b square minus four a c is equal to zero, कि अगर b square minus four a c का वैल्यू जीरो मिलता है तो जो roots रहेंगे वो रियल एंड इक्वल रहेंगे। This is the first condition. इसके ऊपर हम एग्जांपल्स भी लेने वाले हैं, उसके बाद आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा कि रियल एंड इक्वल किस तरह होते हैं। चलिए दूसरी कंडीशन की तरफ बढ़ते हैं। ये दूसरी कंडीशन है b square minus four a c is greater than zero. कि अगर b square minus four a c का वैल्यू जीरो से बड़ा है, यानी कि वन टू थ्री फोर, यानी कि प्लस में आ रहा है, तो जो roots of the quadratic equation रहेंगे वो रियल एंड अनइक्वल रहेंगे, वो roots रियल भी रहेंगे और अनइक्वल भी रहेंगे। अब थर्ड कंडीशन है if b square minus four a c is less than zero, कि अगर b square minus four a c का जो वैल्यू है वो नेगेटिव नंबर्स आता है तो हम कहेंगे roots of the quadratic equation are not real. अब यहाँ पर इक्वल होने का अनइक्वल होने का यहाँ पर कोई क्वेश्चन अराइज नहीं होता है। आप डायरेक्टली हम ये लिख देंगे कि roots of the quadratic equation are not real. चलिए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं, आपको अच्छी तरह ये कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है कि condition number one is if b square minus four a c is equal to zero, तो यहाँ पर अगर discriminant का वैल्यू जीरो है तो जो roots रहेंगे वो रियल एंड इक्वल रहेंगे। अब जैसे कि क्वेश्चन x square plus two root three x plus three is equal to zero, इसके अगर आप roots मालूम करेंगे तो आपको मिलेंगे minus under root three and दूसरा भी रूट आपको सेम मिलेगा माइनस अंडर रूट थ्री। यानी कि यहाँ पर आप देख रहे हैं जो दो roots मिले हैं minus root three minus root three, ये दोनों रियल नंबर्स भी हैं, उसी के साथ साथ ये इक्वल भी हैं। और यहाँ पर अगर आप b square minus four a c का वैल्यू मालूम करते हैं जो कि पिछले फार्मूला मेथड में हमने देखा था, तो आपको वो सॉल्व करने के बाद मिलेगा जीरो। यहाँ पर जो डेल्टा है यानी कि discriminant है वो इक्वल टू जीरो है, इस वजह से जो हमें roots मिल रहे हैं minus root three minus root three equal roots मिल रहे हैं। This is the first condition. चलिए सेकंड कंडीशन पर आते हैं। अब कंडीशन नंबर टू क्या है देखिए स्टूडेंट, कंडीशन नंबर टू में b square minus four a c का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो अगर रहता है तो जो roots रहते हैं वो रियल भी रहते हैं और अनइक्वल रहते हैं। अनइक्वल मतलब डिस्टिंक्ट रहेंगे, वो डिफरेंट रहेंगे। जैसे question x square plus six x plus five equal to zero. अब इस quadratic equation में देखिए अगर आप x square plus six x plus five equal to zero को सॉल्व करेंगे तो आपको x के दो roots मिलेंगे। पहला रूट रहेगा x is equal to minus one और दूसरा रूट रहेगा x is equal to minus five. अब देखिए माइनस वन और माइनस फाइव ये रियल नंबर्स हैं और इसी तरीके से ये डिफरेंट हैं, डिस्टिंक्ट है, एक माइनस वन है दूसरा माइनस फाइव है। और यहाँ पर अगर b square minus four a c का वैल्यू आप मालूम करते हैं, जिसको हम डेल्टा ये ग्रीक लेटर से भी जो है इसको डिनोट करते हैं, तो आपको मिलता है फोर। अब देखिए ये जो फोर है ये फोर ये ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब ये कंडीशन यहाँ पर फुलफिल हो गई कि अगर कोई नंबर ग्रेटर देन जीरो होता है तो उसके roots रियल नंबर्स भी होते हैं और उसी तरह अनइक्वल भी होते हैं। चलिए नेक्स्ट कंडीशन देखते हैं, b square minus four a c is less than zero then roots of quadratic equation are not real. अब इस quadratic equation में देखिए two x square minus five x plus seven is equal to zero, तो यहाँ पर जब आप b square minus four a c का वैल्यू मालूम करते हैं तो आपको मिलता है माइनस थर्टी वन, यानी कि आपको b square minus four a c का जो वैल्यू मिल गया है वो जीरो से छोटा है, जीरो बड़ा है माइनस थर्टी वन से। ऐसे इसमें जो roots रहेंगे वो not real रहेंगे, roots are not real. अब ये नॉट रियल क्यों बोल रहे हैं बच्चों हम, कि अगर आप इसको इस फॉर्मूले में रखते हैं माइनस बी प्लस और minus under root B square minus four A C upon two A, तो अब यहाँ पर B square minus four A C का आपको वैल्यू मिल गया है under root minus thirty one. अब इससे पहले भी हमने आपको बताया था वीडियो के शुरुआत में कि अगर कोई नंबर रूट के अंदर है और वो निगेटिव साइन है तो ऐसा नंबर रियल नहीं होता है, दिस इज नॉट रियल. तो इसके roots भी जो आएंगे वो रियल नंबर्स नहीं रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। चलिए एक्टिविटी ले लेते हैं और एक्टिविटी लेकर हम थोड़ा सा और समझ लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, वैल्यू ऑफ discriminant दिया गया है प्लस फिफ्टी। ये जो नंबर है ये ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब nature of the roots रहेंगे वो रियल भी रहेंगे एंड अनइक्वल रहेंगे, डिस्टिंक्ट। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो दूसरे एग्जाम्पल के अंदर के discriminant का वैल्यू माइनस थर्टी मिल गया, तो minus thirty is less than zero, यानी कि जीरो बड़ा है, तो यहाँ पर जो roots रहेंगे वो नॉट रियल रहेंगे। चलिए अगर डेल्टा यानी कि discriminant का वैल्यू इक्वल टू जीरो है तो यहाँ पर जो roots रहेंगे वो रियल भी रहेंगे और इक्वल भी रहने वाले हैं। ओके, इस एक्टिविटी से और आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अब चलिए कुछ इसके ऊपर एग्जांपल्स हम सॉल्व करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिए। तो बच्चों ये सॉल्व एग्जांपल्स हैं। अब यहाँ पर देखिए एग्जांपल नंबर वन है, find the value of the discriminant of the equation x square plus ten x minus seven is equal to zero. तो सबसे पहले इस quadratic equation को हम लिख लेंगे x square plus ten x minus seven is equal to zero. तो अब ये जो इक्वेशन है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, जनरल फॉर्म में है, तो इसको हम कंपेयर करेंगे तो हम लिखेंगे comparing with a x square plus b x plus c is equal to zero. तो अब जब इसको कंपेयर करेंगे तो ए का वैल्यू हमें मिल जाएगा वन और जो बी है यानी कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स है वो है टेन, जो कांस्टेंट टर्म है वो है माइनस सेवन। तो अब यहाँ पर हमें क्या मालूम करना है, discriminant मालूम करना है। discriminant को हम डिनोट करते हैं डेल्टा और discriminant हम बोलते हैं b square minus four A c को। तो यहाँ पर हमें discriminant मालूम करना है, b square minus four A c का वैल्यू मालूम करना है। तो सब में पहले बी स्क्वायर यानी कि बी का वैल्यू है टेन, तो ये हो जाएगा टेन का square minus four into a का वैल्यू है वन इंटू माइनस सेवन यानी कि कांस्टेंट टर्म माइनस सेवन है। टेन का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा हंड्रेड, ये माइनस और ये minus get plus, four one ज़ा फोर, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। तो आप जब हंड्रेड में ट्वेंटी एट मिलाएंगे तो आपको मिलेगा वन ट्वेंटी एट। तो इस तरीके से आपने b square minus four A c का वैल्यू मालूम कर लिया है। एग्जाम्पल नंबर टू है determine the nature of the root of quadratic equation. तो यहाँ पर आपको nature of the root बताना है। nature of the root मतलब वो रियल है, इक्वल है या रियल अनइक्वल है या नॉट रियल है, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले ये जो quadratic equation है इसको हम देख लेंगे कि स्टैंडर्ड फॉर्म में है या नहीं है। अगर नहीं है तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएंगे। तो ये quadratic equation already standard form में है तो हम लिखेंगे comparing with a square plus b x plus c is equal to zero. तो अब ए का वैल्यू क्या हो जाएगा स्टूडेंट, यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, बी यानी कि एक्स का कोफिशिएंट टू है, and the constant term is minus nine. तो सब में पहले जो nature of the roots मालूम करने के लिए हमें b square minus four a c का वैल्यू मालूम करना होता है। तो b square minus four a c का वैल्यू हम मालूम करेंगे। बी स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर करेंगे, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू है वन इंटू सी यानी कांस्टेंट माइनस नाइन, इस वजह से हमने इसको ब्रैकेट के अंदर लिख दिया है, माइनस साइन है। टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर मिलेगा। अब यहाँ पर देखिए माइनस फोर इंटू वन यानी कि माइनस फोर और ये माइनस माइनस गेट प्लस हो गया, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स हो गया। अब देखिए फोर प्लस थर्टी सिक्स करते हैं तो फोर्टी मिल गया। तो ये b square minus four a c का वैल्यू हमें मिल गया फोर्टी, और ये जो फोर्टी है ये ग्रेटर देन जीरो है। तो अगर b square minus four a c का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होता है तो आप लिखेंगे nature of the roots यानी कि the roots are real and unequal. Okay student, समझ में आ गया आपके कि क्योंकि ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है इस वजह से roots are real and unequal. Next example की तरफ बढ़ेंगे। अब इस Quadratic equation में भी हमें nature of the roots of quadratic equation मालूम करने हैं। तो Quadratic equation ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो समय पहले इसको हम कंपेयर कर लेंगे। हम लिखेंगे comparing with a x square plus b x plus c is equal to zero, then a का जो वैल्यू हो जाएगा यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट अंडर रूट थ्री और जो एक्स का कोफिशिएंट है जो बी है वो है टू रूट थ्री और जो कांस्टेंट टर्म है सी अंडर रूट थ्री। चलिए डेल्टा का वैल्यू यानी कि b square minus four a c जिसको हम discriminant कहते हैं उसका वैल्यू हम मालूम करेंगे। बी स्क्वायर यानी कि टू अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करते हैं minus four into a, a है under root three into c, c भी है अंडर रूट थ्री। चलिए टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर मिलेगा, रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा थ्री। अब देखिए ये जो माइनस साइन है मैं एज इट इज लिखता हूँ, फोर का फोर लिखेंगे, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट नाइन मिलेगा और रूट नाइन का अगर स्क्वायर रूट निकालते हैं तो मिलेगा थ्री। तो ये हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ये भी हो जाएगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो आपको मिल गया है zero. B square minus four a c का वैल्यू मिल गया है जीरो, यानी कि discriminant जो डेल्टा है वो इक्वल टू जीरो है। इसका मतलब जो roots रहेंगे वो रियल और इक्वल रहेंगे। तो आप लिखेंगे roots are real and equal. We hope that you have understood this question. चलिए एक लास्ट एग्जांपल हम देख लेंगे। Two x square minus five x plus seven is equal to zero. तो ये भी Quadratic equation स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो हम इसको कंपेयर करेंगे, comparing with x square plus b x plus c is equal to zero. तो ए का वैल्यू हो जाएगा बच्चों यानी कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टू, बी का वैल्यू हो जाएगा minus five and the constant term is seven. तो b square minus four a c का वैल्यू मालूम करेंगे हम, इसको हम discriminant कहते हैं। तो बी स्क्वायर यानी कि माइनस फाइव का स्क्वायर हो गया, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू है टू और जो कांस्टेंट टर्म है इसका वैल्यू है सेवन। तो माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिलेगा प्लस ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा फोर टू ज़ा एट, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, माइनस फिफ्टी सिक्स में से ट्वेंटी फाइव अगर हम माइनस करते हैं तो आपको मिलेगा माइनस थर्टी वन। तो ये जो माइनस थर्टी वन है ये b square minus four a c का वैल्यू है, जो हमारा डेल्टा हो गया वो लेस देन जीरो हो गया, जीरो बड़ा हो गया, इस वजह से यहाँ पर जो nature of the roots रहेंगे वो नॉट रियल रहेंगे, तो आप लिखेंगे roots are not real. हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये तमाम कॉन्सेप्ट्स और ये क्वेश्चन के जो सोल्यूशन है समझ में आए होंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस यूजफुल लगते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे दूसरे वीडियोस भी देखिए, वो भी आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियोस को दूसरे स्टूडेंट तक शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा पहुंच सके। Thank you for watching our videos.